Jai Sai Ram everyone, welcome to meresai. आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज आप सभी के साथ शेयर करूँगी एक नया अनुभव। ये अनुभव आया है एक साई भक्त से जो रहती है यूएस में पर रहना चाहती है अनोनिमस। मैम अपना साई अनुभव हमारे साथ शेयर करना चाहती है। अब मैम कुछ दिनों से पैर के दर्द को लेकर बेहाल थी और दोनों पैर में इतना दर्द है दो साल से कि कभी-कभी वो रो पड़ती है। ऊपर नीचे करना पड़ता है, ऊपर नीचे करने में प्रॉब्लम होती है उनको। डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि ऊपर मत जाओ, नीचे मत बैठो, रेस्ट करो। पर जो घर की जो गृहिणी है, जो औरत है, उनका इतना काम रहता है कि वो लाख चाहकर भी आराम नहीं कर पाती। और मोर ओवर यूएस में हाउस हेल्प बहुत एक्सपेंसिव होता है, तो हर काम खुद को ही करना पड़ता है, राइट? तो एक दिन मैम हमारे चैनल में एक अनुभव सुन रही थी जहां बाबा की एक भक्त हाथ के दर्द से बहुत परेशान थी और जब वो आ, हाथ में ऊदी लगाती है तो उनका दर्द ठीक हो जाता है। तो ये अनुभव मैम सुनती है और इससे पहले भी मैम ने सुना था कि ऊदी लगाने से दर्द ठीक हो जाता है, पर बाबा की ऊदी पैर में लगाना उनको ठीक नहीं लगा, क्योंकि वो बाबा की ऊदी है, हम ऊदी को स्वयं साईं मानते हैं, है ना, और वो बाबा को बहुत रिस्पेक्ट करती है। तो वो ऊदी पैर में लगाएंगी पैर का दर्द ठीक होने के लिए, ये उनको ठीक नहीं लगा। अब डॉक्टर ने दवाई दिया, मैम को उससे भी कोई फ़र्क नहीं हो रहा था, कोई राहत नहीं मिल रही थी। फाइनली मैम बाबा से अनुमति लेती हैं और बाबा की ऊदी पैर में लगाती हैं और पानी में घोलकर पीती भी है। और मैम बताती हैं अगले दिन सुबह जब वो उठती हैं उनके पैर का दर्द 75% कम था और मैम बहुत खुश थी कि फाइनली उनके पैर का दर्द कम हो गया। और अब मैम रोज़ ऊदी लगाती हैं और पानी में मिलाकर पीती भी है और उन्हें विश्वास है कि बहुत जल्दी साईं कृपा से ऊदी की ताकत से उनका पैर दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। अब मैम जो है वो नेपाल से है, पर वो है यूएस सिटीज़न। अब मैम 12 साल से नेपाल नहीं गई। अब इनको पहले साईं के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था, पर टीवी में निर्मल बाबा जो है वो साईं महिमा प्रचार करते हैं और सभी साईं भक्त को, मतलब सभी जो नॉर्मल लोग हैं उन्हें आ, साईं की भक्ति के लिए उत्साह करते हैं, ठीक है। वो साईं महिमा प्रचार करते हैं और सबको उत्साहित करते हैं कि साईं के बारे में जानिए, साईं को भक्ति कीजिए, साईं को पूजिए। और उनसे ही मैम को ना प्रेरणा मिली और साल 2011 से मैम साईं को थोड़ा-थोड़ा मानने लगी। पर इसके बाद ना मैम टीवी में साईं बाबा का एक फेमस फेमस टीवी सीरियल आता है जो हम सभी ने देखा है, वो देखती हैं और वो देखने के बाद साईं के प्रति मैम का आस्था, विश्वास और दृढ़ होता गया। जैसा कि मैंने आप सबको थोड़ा आ, मतलब थोड़ी देर पहले मेंशन किया कि 12 साल से मैम नेपाल नहीं गई, मैम चार बहनें हैं और तीन बहनें नेपाल में हैं। तो मैम ना बाबा से कहती कि साईं मुझे शिरडी अपने आपके पास जाना है, मुझे अपने बहनों से मिलना है। और हर पल मैम का यही प्रार्थना होता था बाबा के सामने कि मुझे शिरडी जाना है, क्योंकि वो बाबा से मिलना चाहती थी। एंड मोर ओवर वो बारह साल से नेपाल नहीं गई थी। उनकी आ, मम्मी पापा भाई का मतलब मम्मी पापा का देहांत हो गया, उनका भाई भी नहीं है, तो उनको बड़ा मन था कि वो अपने बहनों से जाके मिले। बारह साल अपने सिबलिंग से दूर रहना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, राइट। तो हर वक्त वो बाबा से यही प्रेयर करती थी कि बाबा मुझे शिरडी जाना है, मुझे अपने बहनों से मिलना है, आप जल्दी से हमें बुलाओ। अब इसके बाद ना मैम अपने सिस्टर्स से बात करती हैं और कहती हैं कि चलो एक काम करो, तुम सब नेपाल से इंडिया आओ, मैं भी यूएस से इंडिया ही जाती हूँ और हम सब शिरडी में मिलेंगे। हम मैम बताती हैं कि शिरडी का प्लान इतना स्मूथली बन गया, बारह साल बाद मैम अपने तीन बहनों को शिरडी में मिलती हैं। साईं बाबा का दिव्य दर्शन होता है उनको और मैम तेईस मंदिरों का दर्शन करती हैं। ओके, सोमनाथ, फिर आसपास जो होता है ना नासिक वगैरह, हर जगह मतलब जो भी टेम्पल्स होता है ना, मैम ने सभी का दर्शन आ, किया। और मैम बताती हैं साईं की ऐसी कृपा रही, मैम एक महीना इंडिया में रही, फाइव स्टार होटल्स में रही, हर जगह डोमेस्टिक फ़्लाइट से ट्रैवल किया, पर कभी आर्थिक अभाव नहीं हुआ। साईं ने आर्थिक अभाव होने नहीं दिया। उसके बाद भी मैम एक महीना नेपाल रही, अपने सिस्टर्स के साथ अच्छा वक्त बिताया, फिर वो यूएस लौट आई। अब मैम के शिरडी जाने के पीछे एक और भी रीज़न था। इनके हस्बैंड बहुत ड्रिंक करते हैं और रोज़ ड्रिंक करते हैं और ड्रिंक करने के बाद इनका अलग ही रूप होता है। अब इनकी शादी को बत्तीस साल हो गए हैं और बत्तीस साल से यही हाल है। वो ड्रिंक करते हैं, रात को चिल्लाते हैं, अलग ही मतलब अशांति होती है घर में। मैम रोज़ रात को रोते रोते सोती हैं। उनके जो मतलब मैम के जो बेटे हैं वो भी बहुत डिस्टर्ब फील करते हैं। वो इतने अच्छे, मतलब मैम बताती हैं कि उनका बेटा जो है इतना अच्छा है, इतना डिसेंट है, पर उन्हें भी बहुत कुछ सुनाते हैं उनके हस्बैंड। तो ये ना मैम को अच्छा नहीं लगता था। तो मैम जब शिरडी गई तो बाबा से यही प्रार्थना करती हैं कि मेरे पति का जो शराब का लत है, जो नशा है साईं, ये आप छुड़ा दो। मैम बताती हैं कि शिरडी से जब वो यूएस लौट आई तब से वो नोटिस करती हैं कि सर शराब को टच नहीं करते, वो रात को दवाई लेते हैं और सो जाते हैं और घर में ना शांति बना रहता है। अदरवाइज़ पहले सर बहुत अशांति करते थे और मैम और उनके बेटे को मतलब बहुत उल्टा सीधा सुनाते थे। मैम रोज़ रात को रो कर सोती थी, पर अब साईं कृपा से उनके घर में शांति है। तो बाबा के जो वचन, जो शिरडी में आएगा आफत दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पाँव तले दुख की पीढ़ी पर। तो देखिए आ, सर ने गए थे शिरडी, मैम गई थी शिरडी, और मैम ने जब वहाँ पे आ, बाबा के सामने जाकर अपना दिल खोल कर रख दिया और बाबा से कहा कि मेरे पति का जो शराब का लत है वो आ, मतलब छूट जाना चाहिए साईं। प्रेम से बाबा को बस एक बार ही कहा था, और जब वो घर लौट के आती है तो वो देखती है कि हाँ, उनका जो जो इंसान बत्तीस साल से रोज़ रात को ड्रिंक करके ही सोता है वो ड्रिंक नहीं कर रहा है। तो ये साईं कृपा नहीं है तो और क्या है। आ, कोई कोई मुझे कहते हैं ना कि बाबा पे आप अंधी आ, मतलब आँख मूंद पे विश्वास करते हो, ये ठीक नहीं है। आप ना आ, मतलब बाबा को ब्लाइंड फेथ करते हो, पर ब्लाइंड फेथ काम नहीं करता। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि लॉजिक के साथ आप भगवान पे, भगवान को विश्वास नहीं कर सकते। भगवान आपके लॉजिक के परे हैं। जहाँ आपका लॉजिक ख़त्म होता है, ईश्वर वहीं शुरू होता है। मतलब ईश्वर का चमत्कार, अलौकिक घटना है, वहीं से शुरू होती है। तो अगर आपको साईं को जानना है तो आप अपना लॉजिकल माइंड, आपका रैशनल माइंड साइड में हटा दीजिए, फिर साईं के सामने आप आइए ना, हाथ फैला के उनसे कुछ मांगिए, वो आपको कभी निराश नहीं करते। मोर ओवर बाबा ने ग्यारह वचन जो लिखा था, मतलब बा, बा, बाबा ने जो ग्यारह वचन अपने सभी वक्तों को दिया है, बाबा आज भी निभाते हैं। तो बहुत प्यारा अनुभव। Thank you so very much ma'am, इतना सुंदर सा अनुभव हम सभी के साथ शेयर करने के लिए। और आप सभी से कहूँगी, अगर अनुभव एंड तक सुना है और अगर अच्छा लगा है तो please like, comment and share. अगर आप भी अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, Instagram में डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या फिर मेरे whatsapp नंबर में भी आप मैसेज कर सकते हैं। Email ID, Instagram account ID और whatsapp नंबर तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। अगर महिमा मतलब साईं अनुभव सुनने को अच्छा लगता है, प्रचार कीजिए अपने दोस्तों के साथ, परिवार वालों के साथ, क्योंकि जब आप साईं महिमा प्रचार करते हैं, आप साईं सेवा करते हैं। और अगर आप साईं के साथ साथ अपने प्रिय देवी देवताओं के अलौकिक घटना के बारे में भी मुझे बताना चाहते हैं, प्लीज़ मुझे लिखिए, मुझे मैसेज कीजिए। मुझे वो अनुभव भी इस चैनल पे अपलोड करने में बहुत मतलब खुशी होगी। मैं बहुत खुशनसीब खुद को कंसिडर करूँगी अगर मुझे वो सौभाग्य मिला तो। और क्या कहूँ, मिलती हूँ बहुत जल्दी एक नए साई अनुभव के साथ। Till then, Jai Sai Ram.